आज कोटा बूंदी संसदीय क्षेत्र की छह विधानसभा की 22 सड़कें, जिनकी लंबाई अनुमानित 160 किलोमीटर है, 88 करोड़ रुपए की लागत से सभी सड़कों का सुदृढ़ीकरण और नवीनीकरण कार्य का शिलान्यास हुआ है। प्रधानमंत्री ग्रामीण सड़क योजना देश के संपूर्ण गांवों को सड़कों को जोड़ने की व्यापक योजना है और इसके माध्यम से गांव में समृद्धि खुशहाली आई। जिस जिस गांव के अंदर प्रधानमंत्री सड़क योजना या अन्य योजनाओं से जो गांव सड़कों से जुड़ा है, वहां आवागमन की सुविधा तो हुई है, लेकिन आवागमन की सुविधा के साथ उस गांव में समृद्धि आई है, खुशहाली आई है, व्यापार, उद्योग और एजुकेशन अन्य सेक्टर के अंदर भी समृद्धि आई है। क्योंकि मूलभूत रूप से जब गांव सड़कों से जुड़ता है तो सड़कों से जुड़ने के साथ ही उसकी समृद्धि का हो जाता है। हमारी कार्य योजना है कि कोटा बूंदी लोकसभा क्षेत्र के सभी गांवों को हम बेहतर तरीके से सड़क योजना के तहत जोड़ सके, चाहे प्रधानमंत्री सड़क योजना हो, चाहे राज्य सरकार की योजना हो, चाहे नरेगा का माध्यम हो, तमाम माध्यम से हर गांव सड़क से जुड़े और उसके साथ ही जल जीवन मिशन के तहत हर गांव के अंदर लोगों को पीने का पानी मिले, अच्छे हॉस्पिटल हो, विद्यालय हो, खेल के मैदान हो, तमाम मूलभूत सुविधाएं अगर गांव में होगी तो गांव से शहर की ओर पलायन नहीं लगेगी। इसके साथ ही क्योंकि कोटा बूंदी और हाड़ौती संपूर्ण रूप से एग्रीकल्चर बेस है, कृषि पर आधारित हमारी इकोनॉमी है, हम किस तरीके से गांव के अंदर एग्रो बेस्ड इंडस्ट्री लगा सकते हैं, कृषि को किस तरीके से उत्पादन के साथ उसका वैल्यू एडिशन कर सकते हैं, उसके माध्यम से हम गांव के अंदर समृद्धि लाने का काम करेंगे। आने वाले समय में कोटा, बूंदी, बारां, झालावाड़ पूरे संभाग के अंदर और राजस्थान सहित अर्श के हिस्से के अंदर एग्रो बेस्ड इंडस्ट्रीज का एक नया चलन, नई नीति सरकार ने बनाई, जिसके माध्यम से गांव के अंदर हम एक कृषि उत्पादन केंद्र बनाकर वहां पर लोगों को अपनी उपज को पास में बेचकर और वहां पर एग्रो बेस्ड इंडस्ट्रीज को डेवलप कर सकें, ताकि गांव से शहर की ओर नौजवान पलायन नहीं करें। अब आने वाले समय के अंदर गांव के अंदर ही हमें उद्योग पनपाने पड़ेंगे, व्यापार पनपाने पड़ेंगे। हमारे कुटीर लघु उद्योग की जो योजना थी कि आत्मनिर्भर भारत के साथ देश को खड़ा करना, वो जब ही होगा जब आत्मनिर्भर गांव होंगे, तब हम देश को नई दिशा दे पाएंगे। मुझे लगता है इसके लिए सड़क कनेक्टिविटी सबसे प्रमुख इंफ्रास्ट्रक्चर का साधन है और ये आज कोटा बूंदी के अंदर अधिकतम सड़कों को जोड़ने का हमने काम किया। बाकी सड़कें जो बची हुई है उसको कैसे जोड़ा जा सकता है, उसके लिए माननीय विधायकों के साथ चर्चा करके हम इसकी कार्य योजना बनाएंगे।